चलो तो भाई पहले एक बार बताओ, आवाज़ आ रही है? ऑडिबल हूँ मैं आप सभी को? जल्दी से कमेंट बॉक्स पे लिखना आवाज़ आ रही है सभी को। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, है ना। और फिर कंटिन्यू करेंगे, आज हमारा मॉक टेस्ट भी होगा इसके बाद, ठीक है। तो मॉक टेस्ट करना, वैसे ये ये क्लास तो आपको पता ही है कि आपको जो जो Previous Year Question है आपके डायरेक्टली पेपर में आए हो, वो भी एसएससी लेवल के, वो सारे मैं करवा रहा हूँ इसमें, ठीक है। फाइनल रिवीजन समझ लो आप, ठीक है। तो इसको तो कंटिन्यू करो ही करो, बाकी आप मॉक टेस्ट भी देना। आज आज मॉक टेस्ट बेहतरीन होगा, कंपीट करेंगे। जो भी बच्चा है मेरे टेलीग्राम पे चैनल पे जुड़ जाना, अच्छा कंपटीशन होगा, ठीक है। पहले बताओ आवाज़ आ रही है ना? चलिए तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर। wifistudy is a part of Unacademy. Very good evening everyone. और स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। और ये अपॉर्चुनिटी अगर आपने अभी तक ग्रैब नहीं करी, देखो एक तो ना अनअकैडमी के प्राइसेस जो है थोड़ा से कम हुआ है, बेटर है आप सभी के लिए। डिस्काउंट मिल रहा है ट्वेंटी परसेंट। कोड आपको लगाना है, वो कोड मैंने आपको बता रखा है, LIVEAMAN कोड लगाना है। ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए अभी अवेलेबल है, ये बहुत बड़ा सरप्राइज था आपके लिए, यूटिलाइज करो इसे। बाकी कंप्लीट करिए वन ऑन वन अनअकैडमी पे, आस्क डाउट के फीचर यूज करिए, ठीक है। और जो आपका हर एक चीज का सोल्यूशन आपका टेलीग्राम चैनल है। कारण क्या है, है ना, कारण क्या है, अपना टेलीग्राम पे पीडीएफ समय पे आ रही है, सभी क्लासेस समय पे आ रही हैं, और आपका हमेशा एक्टिव रहता है। कोई अगर आपको अपडेट चाहिए वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाता है। सर्च कर लेना अमन सर wifistudy से ज्वाइन कर लेना, ठीक है। जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड उसमें जुड़ना। बैचेस अभी लेटेस्ट आए हैं, मैं आपको हर बैच में क्रैश कोर्स करा रहा हूँ। आप एसएससी गोल सिलेक्ट कर लो, इस समय ना फीस कम है, टेन की जगह ट्वेंटी है, इसको यूटिलाइज करो अच्छे से। लाइव अमन कोर्स। अभी हम क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं। सर कल वाली geography की पीडीएफ बेटा मैंने अभी वैसे डाली थी, अगर नहीं डली एक पीडीएफ तो मैं डालूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मैंने शायद अभी साइंस की डाल दी थी, <clears throat> है ना। चलो तो पहला क्वेश्चन आपसे, आज बड़े अच्छे क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन है इसमें से स्किप होंगे। कारण क्या है, ये एग्जैक्टली पेपर है, ठीक है, एग्जैक्टली पेपर उठाया मैंने, पचास क्वेश्चन के दो सेट उठाए, तो उसमें कुछ करंट अफेयर हो सकते हैं जो Previous Year के रहे होंगे, वो मैं स्किप करता हुआ चलूंगा। पूरा एग्जैक्ट पेपर है, जो पेपर का क्वेश्चन है वो है। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन। सॉइल की एसिडिटी कैसे हम ठीक करते हैं बेसिकली, बताइए सॉइल की एसिडिटी किस तरीके से सीखी जाती है, बताइए। लाइमिंग करके चूना लगा के की जाती है क्या, है ना। अच्छा मेरे को एक ये भी बात बताना, चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, लाइमिंग करके चूना लगा के जो है सॉइल की एसिडिटी को जो है प्रॉपरली ठीक किया जाता है। अच्छा मुझे बताइए, ऐसे ही आपको एसिड रेन का क्वेश्चन आता है, एसिड रेन का पीएच वैल्यू, एसिड रेन का पीएच वैल्यू कितना होता है बताइए? एसिड रेन का पीएच वैल्यू कितना होता है, है ना? एसिडिटी से संबंधित क्वेश्चन है, तो एसिड रेन का पीएच वैल्यू जो है कितनी वैल्यू से कम होता है बताइए? लेस देन 5.4 होता है क्या? लेस देन 5.4 होता है क्या? लेस देन 5.4, ये वैल्यू एग्जैक्ट याद होनी चाहिए, ठीक है, ये वैल्यू एग्जैक्ट। आज हम जो कंटेंट पढ़ेंगे मॉक टेस्ट का वो आपका और बेहतरीन होने वाला है, क्योंकि कल नहीं कराया था इसलिए आज और बढ़िया करा देंगे, ठीक है। कल करंट अफेयर हुआ था ना, 5.4, लेस देन 5.4 है, क्वेश्चन याद रखना। चलिए एक और क्वेश्चन देखो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। आ थोड़े साइंस देखो, ये पूरा पेपर है तो इसमें साइंस के क्वेश्चन एक पैटर्न के आएंगे कि जो पैटर्न और लेवल है उसी लेवल पे। अगर हम किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाते हैं, फोर्स न्यूटन में है और डिस्टेंस मीटर में है, तो वर्क डन किसके बराबर हो बताइए। इस क्वेश्चन का बड़ा आसान क्वेश्चन है। वर्क डन क्या होता है, वर्क डन क्या होता है, है ना? पहले ये बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्योंकि भाई फोर्स की वैल्यू दे रखी है, अगर हम वर्क डन कहें तो हम फोर्स किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में लगाए उसे वर्क डन कहा जाता है, तो वही हम फॉर्मूले को यूज करेंगे, है ना। और अब इसमें तो डायरेक्ट यूनिट दे रखी है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जूल है, ठीक है। वर्क डन की डायरेक्ट यूनिट ही दे रखी है, वर्क डन को एक्सप्रेस हम जूल में करते हैं, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी और सब सही भी नहीं है, है ना, बाकी और सब जो यूनिट सही भी नहीं है, फॉर्मूला भी अगर देखें तब भी सही नहीं है, जूल डायरेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अब कभी कभी सवाल कहता है कि भैया वर्क डन जीरो कौन सा एग्जाम्पल है, बताने। जो अर्थ के अराउंड सैटेलाइट घूम रही है, अर्थ के अराउंड जो सैटेलाइट घूमती है वो पॉजिटिव वर्क डन है, नेगेटिव वर्क डन है या जीरो वर्क डन है, बताइए क्या ऑप्शन सही है। बताइए अर्थ के अराउंड जो सैटेलाइट मूव करती है तो वो कौन सा वर्क डन है, पॉजिटिव, नेगेटिव या जीरो वर्क डन, जल्दी से बताइए। अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, that is zero work done. ध्यान रखना क्योंकि ये वर्क डन जो है 90 डिग्री पे होता है हमेशा। अगर कोई वर्क डन 90 डिग्री पे हो, ये भी याद रखो कौन से एंगल की कंडीशन होती है जीरो वर्क डन की, तो 90 डिग्री के एंगल की कंडीशन जो है इस कैटेगरी में आती है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर है। भारत ने जो अपना first ocean wave energy project launch किया था कौन से वर्ष में लॉन्च किया था, इस लेवल के क्वेश्चन आपको जरूर मिलेंगे। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये ये आप इस लेवल को देखो, ये जो पेपर है ना इस लेवल को देखो, अगर आप इस लेवल को क्रॉस कर सकते हो। आज मैं आपको आपके मॉक टेस्ट में भी एक पूरा ऐसा ही पेपर करवाऊंगा, ठीक है, इसी लेवल का पेपर है। इस लेवल के पेपर को अगर आप क्रॉस कर दोगे तो आपका स्कोर अच्छा ही रहेगा, है ना। अभी तो खैर पढ़ा पढ़ा रहे हैं, अभी पेपर भी कराएंगे इसका आज आठ बजे। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि भाई इंडिया का first ocean wave energy project 1991 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। 1991 में इंडिया ने first ocean wave energy project जो है स्टार्ट किया था। क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। बताइए, regular meeting of trusteeship council साल में एक बार होती है, दो बार होती है, ये यूनाइटेड नेशन से संबंधित है ट्रस्टीशिप काउंसिल। तो मुझे बताइए, जैसे मैंने आपको कल कहा था ना कि यूनाइटेड नेशन की मीटिंग जो है कितनी बार होती है साल में, साल में एक बार तो होती है। कल एक क्वेश्चन किया था, है ना, साल में एक बार तो होती है, कंफर्म है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की। सेम वैसे ही कह रहा है कि भाई ट्रस्टीशिप काउंसिल की जो रेगुलर मीटिंग होती है वो साल में एक बार, दो बार, तीन बार या चार बार, कितनी बार होती है, बताइए आंसर क्या। ये अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, मैं इसी समय कराना चाहता था, मैंने पहले ये क्वेश्चन नहीं कराए क्योंकि वो प्रैक्टिस के क्वेश्चन नहीं थे, सीखने के थे। अब ये पेपर वाले क्वेश्चन है, प्रैक्टिस के क्वेश्चन। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, दो बार, साल में दो बार होती है, एक बार नहीं, ठीक है, ध्यान रखना ट्रस्टीशिप काउंसिल की मीटिंग। और इस बार जो 2022 में, ठीक है, टेररिज्म कमेटी थी, ये भी सवाल आ सकता है कि टेररिज्म कमेटी थी उसको किसने चेयर किया था, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, किसके द्वारा चेयर किया गया था, कौन से देश के द्वारा चेयर किया गया था, आंसर क्या है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भाई ये किसके द्वारा चेयर किया, इंडिया ने चेयर किया था इस बारी। टेररिज्म वाला सवाल आए तो इंडिया आंसर लगा देना, चाहे ये सवाल यूनाइटेड नेशन में आए, ठीक है, चाहे ये सवाल एससीओ में आए, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, दोनों में से किसी में भी आए, इवन एससीओ में आएगा तब भी आप इंडिया लगाएंगे आंसर, यूनाइटेड नेशन में आएगा तब भी आप इंडिया ही लगाएंगे आंसर। छोटे छोटे करंट अफेयर इस समय सुन लो, ठीक है, क्योंकि ये लेटेस्ट करंट अफेयर है बीस बाईस के अपडेट। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बड़ा आसान क्वेश्चन है। <clears throat> कितना, कितने सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम के हिसाब से है ना, कितना वॉल्यूम ब्लड जो है नॉर्मल हार्ट कॉन्ट्रैक्ट पंप करता है आर्टरी से, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। थोड़ा सा मुश्किल है भाई ये क्वेश्चन में से, है ना। इसमें ये वाला नहीं कह रहा कि हार्ट की पंपिंग वैल्यू कितनी है, कितना ब्लड पंप होता है, यहाँ पे ये आर्टरी की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है, आर्टरी की वैल्यू पूछ रहा है कि भाई एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग का जो हार्ट है जब वो कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो आर्टरी में से कितने वॉल्यूम जो है पंप करता है। कमेंट करिए, मुश्किल क्वेश्चन बेटा, शेयर करना सारे के सारे कंटेंट, ये जो रेगुलर देखोगे उसी को फायदा है। अभी तो बड़े दिन है यार, तो ये सर जल्दी करो, तेईस तारीख है भैया अभी, है ना, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, अपने पास आराम से दिन है सात, ठीक है। इसमें पहले हम सीखेंगे तीन दिन और, फिर हम और मॉक टेस्ट करेंगे। अभी मॉक टेस्ट रात को चलने दो आठ बजे। आंसर इस क्वेश्चन का साठ वॉल्यूम, वॉल्यूम कितनी है, सिक्सटी की वॉल्यूम है, सेंटीमीटर क्यूब है, तो यानी कि वॉल्यूम की वैल्यू, ठीक है, तो सिक्सटी इस क्वेश्चन का आंसर है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए liquid transmit pressure equal in all direction, ये कौन सा लो है। चलो एक बड़ी कॉमन सी बात है, एक पाइप में से अगर पानी जाएगा जैसे मान लो इस पाइप में से पानी जा रहा है इस डायरेक्शन में, तो भाई पानी ऐसा तो नहीं है ना कि भाई प्रेशर इस तरफ ही डालेगा, तो पानी तो प्रेशर इधर भी डालेगा, इधर भी डालेगा, इधर भी डालेगा, इधर डालेगा, इधर भी डालेगा, हर एक जगह ऑल डायरेक्शन में इक्वल प्रेशर जाना है, है ना, लिक्विड जब ट्रांसमिट होता है। और यही लॉ किसने बताया था, यही लॉ किसके द्वारा बताया था, पास्कल का लॉ है या फिर किसी और का, बताइए, पास्कल का लॉ है या आर्किमिडीज का लॉ है? क्वेश्चन अच्छे हैं भाई आज। जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भैया ये कौन सा लॉ है, पास्कल लॉ, ठीक है। अच्छा, हाइड्रोलिक ब्रेक्स, हाइड्रोलिक, ठीक है, हाइड्रोलिक ब्रेक जो सिस्टम है या फिर हाइड्रोलिक लिफ्ट का जो सिस्टम है वो किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, हाइड्रोलिक ब्रेक या हाइड्रोलिक लिफ्ट का जो कंसेप्ट है वो किस पर बेस्ड। अब यही सवाल आपको पूछा जाता है, आपसे या तो उस लॉ के बारे में पूछ लेंगे या उस लॉ के प्रिंसिपल पर बेस्ड जो है उसके बारे में। हाइड्रोलिक ब्रेक या हाइड्रोलिक लिफ्ट का कभी भी क्वेश्चन आता है तो आंसर अपना क्या है, पास्कल ही, ठीक है, आंसर अपना क्या है, पास्कल ही होगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस तरीके के सवाल बहुत मिलते हैं, ठीक है, इस तरीके के सवाल बहुत मिलते हैं, ध्यान रखना। ऐसे ही आपको आर्किमिडीज प्रिंसिपल पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक है, कि भाई नाव का डिजाइन किस तरीके का बनता है, ये सब सवाल आते हैं। 2002 का कॉमनवेल्थ, बड़ा फेमस कॉमनवेल्थ गेम था, ठीक है, 2002 में जो हुआ था, अभी भी लेटेस्ट आपको पता ही है कॉमनवेल्थ गेम हुए 2002 का, मैंने शायद कल भी डिस्कस किया था, आंसर है यूके, छोड़ूंगा इसको, अभी वाला करेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। अभी वाला जो कॉमनवेल्थ गेम था इसका मैस्कोट जो है वो क्या था, बताइए। अभी जो लेटेस्ट हुआ है इसका मैस्कोट क्या है, कमेंट करिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अभी जो लेटेस्ट कॉमनवेल्थ गेम हुए इसका मैस्कोट क्या था, बड़ा अच्छा क्वेश्चन। बर्मिंघम में जो अभी लेटेस्ट हुए थे उसका मैस्कोट क्या था। इंडिया 61 गोल्ड लिया, ठीक है, फोर्थ नंबर पे आया, और मैस्कोट क्या, आंसर क्या है बेटा, थम्बी कहां से हो गया, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, मैस्कोट का नाम था पेरी द बुल। क्या था, पेरी द बुल। क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको करंट अफेयर के क्वेश्चन साथ में रिलेट करेंगे, ये क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं। पेरी द बुल जो है, अच्छा 61 में से गोल्ड कितने थे, 61 में से गोल्ड कितने थे जल्दी से बताइएगा, हाउ मेनी गोल्ड्स, 61 में से गोल्ड कितने थे, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि कभी कभी सीधा 61 की जगह जो है पूछ ले कि भैया इंडिया ने कॉमनवेल्थ गेम में गोल्ड कितने जीते, है ना, तो ध्यान रखिएगा कि भाई इंडिया ने कॉमनवेल्थ गेम में 22 गोल्ड जीते, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है, 22 गोल्ड जीते हैं, सिल्वर कितने जीते हैं, है ना, ये भी पूछ लेता, अब आप बताएंगे। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से।
रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो है किसमें से प्रोड्यूस होता है? अब बड़ी बेसिक सी बात है, जो एटम होता है ना, कोई भी एटम हो उसका जो न्यूक्लियस है अगर वो स्टेबल नहीं है तो उसमें से निकलता है अल्फा बीटा गामा, ठीक है, अल्फा बीटा गामा निकलता है। अगर स्टेबल ना हो उसमें निकलता है अल्फा बीटा गामा। अब ये अल्फा बीटा गामा इसमें से कैसे नहीं, इलेक्ट्रॉन गन कुछ नहीं है, ट्रांजिस्टर कुछ नहीं है, अब कह रहा है एटॉमिक ढेर है, ठीक है, परमाणु ढेर है। अगर कहीं पे परमाणु ढेर लगा होगा तो यार बड़ी कॉमन सेंस की बात है कि उसमें से रेडियो एक्टिव सब्सटेंस ही निकलेगा, है ना। आप जो सी लगा रहे हो ट्रांजिस्टर में से रेडियो एक्टिव सब्सटेंस निकलेगा तो दिक्कत नहीं हो जाएगी, ट्रांजिस्टर तो बहुत जगह लगता है, ट्रांजिस्टर तो बहुत जगह लगता है, तो क्या रेडियो एक्टिव सब्सटेंस निकलेगा तो दिक्कत नहीं हो जाएगी। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो इस क्वेश्चन का आंसर है एटॉमिक पाइल जो है, इस क्वेश्चन का आंसर है परमाणु ढेर में से निकले गए, ठीक है। आज भी आपने जो सुना होगा कि भाई यूक्रेन का जो ब्लास्ट हुआ था, जो न्यूक्लियर ब्लास्ट हुआ था, उसके बाद उसी के ढेर में से आज भी रेडियो एक्टिव किरणें निकलती हैं, है ना। क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखें। मदर टेरेसा जी को बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये फंसेगा भी क्वेश्चन। मैग्सेसे अवार्ड मिला 1962 में और किस एरिया में मिला बताइए। बच्चे इधर गलत कर देते हैं, ये क्वेश्चन गलत होने वाला है। कैसे, इसका आंसर देखना क्या है, आप इस क्वेश्चन का आंसर गलत लगाओगे। बेटा मॉक टेस्ट होगा अभी, क्यों नहीं होगा यार, मॉक टेस्ट होगा, बढ़िया से मॉक टेस्ट करेंगे। आंसर बताइए पहले आप। <clears throat> Mother Teresa receive this Magsaysay award for which of the following reason? Answer क्या इस क्वेश्चन है। देखो इनको जो अवार्ड मिला था ना, ये अवार्ड किस रीजन से मिला था? Reason was not public service. होता क्या है बच्चे इसका आंसर बी लगाते, it was not public service, इसका आंसर है इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग। मदर टेरेसा किसी और देश से थी, उन्होंने जो डिसीज फैली उसका इलाज निकालते हुए इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग थी। उस समय कोई किसी देश का भला सोच के राजी नहीं था, कोई व्यक्ति किसी का किसी दूसरे देश का भला सोच के राजी नहीं था। उस समय मदर टेरेसा ने हेल्प करी थी। तो आंसर इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग। बेटा ये Subscription आप ले सकते हो कोड यूज करके, LIVEAMAN डिस्काउंट अच्छा मिल रहा है आपको, ठीक है। चलिए बताइए, फर्स्ट ह्यूमन हार्ट ट्रांसप्लांट कौन से वर्ष में हुआ बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। पब्लिक सर्विस मत लगाना, गलत हो जाएगा। आंसर क्या है बेटा, शेयर करो सारे के सारे सेशन, रेगुलर क्लास होती है। मैं इस समय जो कंटेंट लेके आ रहा हूँ ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है पॉइंट ऑफ व्यू से कि आपकी जो आपने जो क्वेश्चन देखे हैं और जो अभी क्वेश्चन हो रहे हैं उसमें फर्क है जमीन आसमान का, और ये जरूरी भी है, ठीक है। जब हम सीखते हैं और जब हम टेस्ट देते हैं उसमें फर्क तो होता है। अभी मैं मॉक टेस्ट दूंगा उसमें और ज़्यादा फर्क होगा। मॉक टेस्ट आठ बजे देना भाई, मॉक टेस्ट हमने ज़रूर करना है आठ बजे, उसके बिना काम नहीं बनेगा। तीन दिन एटलीस्ट मॉक टेस्ट देना पड़ेगा।
आंसर है 1961। हुआ क्या था कि ये पहला हार्ट प्लांट किसके द्वारा किया गया था, बताइए, व्यक्ति का नाम बताइए जिसके द्वारा पहला हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया था, बताइए। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। व्यक्ति का नाम क्या है? क्रिश्चियन, ठीक है, ध्यान रखना, क्रिश्चियन बर्नार्ड, ठीक है, ध्यान रखना, क्रिश्चियन बर्नार्ड इस क्वेश्चन का आंसर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा सबसे पहला जो है हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया था। ये दुनिया में हो रहा है, दुनिया में अगर कहें क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा ये किया गया था, ठीक है। और देश कौन सा था जहां पे ये किया गया, बताइए, देश कौन सा था जहां पे ये किया गया था क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा, ये कौन से देश में किया गया था, कंट्री कौन सी थी जहां पे पहला हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया, बताइए, देश का नाम बताइए, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, अगर आपसे देश पूछता है तो ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर ऑस्ट्रेलिया लगाना, ऑस्ट्रेलिया लगाना भाई, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया लगाना। और जो है आपसे अगर कहे, देखो इसमें ना आपको एक सवाल ये भी पूछता है कि इंडिया के, इंडिया में जो सबसे पहली बार हार्ट ट्रांसप्लांट हुआ था, ठीक है, वो जो है वो किसने किया था? पी वेणुगोपाल, वेणुगोपाल के द्वारा जो है किया गया था, वेणुगोपाल के द्वारा, और ये इन्होंने दिल्ली एम्स में किया था, ठीक है, न्यू दिल्ली एम्स में इन्होंने किया गया था, ठीक है, एम्स हॉस्पिटल है ना, वहां पे किया था। तो ये दो सवाल आते हैं, इंडिया का भी दुनिया का भी। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं करना है, ये उस समय का नहीं करना है भाई, ये ऐतिहासिक रहा है। अमेरिका के ऊपर लास्ट जो बड़ा अटैक हुआ था वो यही था, ठीक है। आप सभी जानते हैं 11 सितंबर को अमेरिका पे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला हुआ था, दो प्लेन क्रैश हुए थे। ये कौन से वर्ष में हुआ था? बड़ा इतना कॉमन सी बात जिसके बारे में आप सब जानते हैं, बहुत सारी इस पे मूवीज बनी है, इसका ईयर बहुत बार कंफ्यूजिंग हो जाता है, 2000, 2001, 2002, 2003, ठीक है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? 2001 में हुआ था, ठीक है, 11 सितंबर। इस दिन ये जो अटैक हुआ था इसमें कितने प्लेन हाईजैक हुए थे बताइए, कितने प्लेन हाईजैक हुए थे? दो हुए, तीन हुए, चार हुए या पांच हुए, बताइए कितने प्लेन हाईजैक हुए थे? कमेंट करिए, आपके सामने आंसर है क्या? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, आपके सामने आंसर है क्या? कितने प्लेन हाईजैक हुए थे, जल्दी से बताइए। चलो तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है तीन, ठीक है, तीन। दो जो है प्लेन क्रैश किए गए थे और एक प्लेन जो है क्रैश नहीं हो पाया था, मतलब इन बिटवीन वो गायब हो गया था, ठीक है, कहीं पर डिस्ट्रॉय हो गया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये पता है, न्यूमिस्मेटिक जो है स्टडी है किसकी, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। देखो न्यूमिस्मेटिक किसकी स्टडी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए, तो जैसे ये क्वेश्चन है न्यूमिस्मेटिक, सिक्के सिक्के इकट्ठे करने की आदत होती है कईयों को, है ना, तो वो सिक्के इकट्ठे भी करते हैं, उसको समझते भी हैं। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, numismatic is the study of coin, ठीक है, ध्यान रखना, it's the study of coin. Question important है, आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन, जीसस क्राइस्ट को सूली पर कब चढ़ाया गया था? ये बहुत बड़ा इवेंट माना जाता है। एक ये इवेंट ना ऐसे ही माना जाता है कि हम कहते हैं ना कि एडी एंड, ठीक है, before Christ and after Christ, और आफ्टर क्राइस्ट का बी कर दिया गया बाद में, ठीक है। ये माना जाता है कि जिस दिन जीसस क्राइस्ट को सूली पे लटकाया गया था उसके बाद से आफ्टर क्राइस्ट स्टार्ट हुआ, और उससे पहले बिफोर क्राइस्ट होता था, बीसी और एबी, ये फंड आपने सुना होगा। तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ट्वेंटी एडी, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है ट्वेंटी एडी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, थोड़ा डिफिकल्ट भी है क्वेश्चन, ठीक है, ट्वेंटी एडी। अरे इधर वन एडी लगाओगे क्या? वन एडी इस क्वेश्चन का आंसर नहीं है, ठीक है, ट्वेंटी एडी इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, आप बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन। जो मेंबर है ना सिक्योरिटी काउंसिल के, उनकी जो मेंबरशिप है ना ग्यारह की जगह पंद्रह कर देगी। पहले होते थे सिर्फ ग्यारह, होता क्या था कि पांच परमानेंट थे, पहले क्या था पांच परमानेंट हुआ करते थे और बाकी के छह जो है नॉन परमानेंट हुआ करते थे। अब क्या है पंद्रह है, ठीक है, है ना। अब भी पांच परमानेंट ही हैं और बाकी के जो बचे हुए हैं, ठीक है, बाकी के जो बचे हुए हैं, ठीक है, वो जो है नॉन परमानेंट। अब ये बदलाव कब लाया गया, तो ये लाया गया 1965 में। ध्यान रखना ये बदलाव कब लाया गया, 1965 में। मुश्किल क्वेश्चन, बट एक चीज ध्यान रखो, ये कोई ऐसा नहीं क्वेश्चन कहीं से भी उठाए रैंडमली अलग अलग पेपर से, ये एग्जैक्टली एक ही पेपर है, ठीक है, ये एग्जैक्टली एक ही पेपर है एसएससी सीपीओ का, ठीक है, एसएससी सीपीओ का पेपर है। आप समझ लो इस लेवल पे अगर आप क्वेश्चन नहीं कर पा रहे तो SSC CGL लेवल आसानी से नहीं हो सकता। सेम ऐसे ही लेवल को आज हम मॉक टेस्ट में अटेम्प्ट करेंगे पेपर टाइप, देखते हैं तब किसका कितना स्कोर आता है। हर कोई बच्चा मॉक टेस्ट देना, हम पैटर्न एक बार देख ले, फॉलो कर ले। आप कह रहे हैं कि तमिलनाडु में कितने डिस्ट्रिक्ट एज ऑन, अगर इस क्वेश्चन को अभी देखें तो बत्तीस है, ठीक है। वैसे ना इस क्वेश्चन को अभी छोड़ के चलना, ठीक है, कुछ चेंज आया है तमिलनाडु में, शायद एक डिस्ट्रिक्ट और ऐड किया गया, तो उसको मैं अभी छोड़ के चलूंगा, उस समय पेपर में रहा होगा ये, ठीक है। चलिए, है ना, इसको अभी छोड़ के चलो। राजीव गांधी जो है वो प्राइम मिनिस्टर थे, उनको कब असेसिनेट किया गया? ये क्या होता है ना, पेपर में क्वेश्चन ना कोई ऐसा नहीं आता कि hard and fast bookish language paper में आती है, कभी भी नहीं आती। बहुत कॉमन क्वेश्चन जो कॉमन ज्ञान होगा वो मिलेगा। जैसे राजीव गांधी जी की हत्या हुई थी वो सब जानते हैं, शायद सभी को ये भी पता होगा ईयर है कब, ठीक है। नेशनल टेररिज्म जो है उसके टेररिज्म के अगेंस्ट डे भी ऑब्जर्व किया जाता है। आंसर है इस क्वेश्चन का 1991, ठीक है। ये बड़ी कॉमन सी बात है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। 1991 में इनकी हत्या हुई थी, ठीक है, असैसिनेट किया गया था लिट्टो के द्वारा। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये बहुत ज्यादा। चले एक और क्वेश्चन है, ब्लैक फ्लैग क्या सिग्निफाई करता है? कॉमन बात है ये, एक बारी ओलंपिक में ब्लैक फ्लैग जो है लेके जो खिलाड़ी जीता था उस वो अपने साथ एक ब्लैक फ्लैग लेके आया था, वो क्या सिग्निफाई कर रहा था उस समय? बात है बड़ी कॉमन सी बात है, हर कोई यूज करता है ब्लैक फ्लैग क्या करने के लिए, है ना। जैसे भी ये क्वेश्चन है प्रोटेस्ट है कि भाई ब्लैक फ्लैग तो प्रोटेस्ट को ही सिग्निफाई करता है, है ना। बहुत कॉमन सी बात है कि ब्लैक फ्लैग जो है प्रोटेस्ट को सिग्निफाई करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, Film and television institute of India का हमने इस चीज को स्टैटिक जीके में डिस्कस किया है, जो कि आप पेपर में डायरेक्ट देख रहे हो। कहने का मतलब कोई एक नेशनल ऑर्गेनाइजेशन आपको मिलेगी जो हमने पूरी पूरी डिस्कस करी है, हर एक डिस्कस करी है, ठीक है। तो आप इस चीज को देखो कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए। आंसर पुणे महाराष्ट्र होगा या कुछ और आंसर होगा, बताओ। National film and television institute of India कहाँ पे है, ठीक है, ध्यान रखना है इस क्वेश्चन का आंसर, ध्यान के रखना, बड़ी आसान सी बात है। शायद ये पेपर बहुत आसान होगा जिस हिसाब से ये क्वेश्चन है, जिस हिसाब से क्वेश्चन है। पिछले क्वेश्चन में मुझे ज्यादा मुश्किल लगे नहीं और एग्जैक्ट पेपर है तो मैं ये एनालाइज करना जरूरी है कि पेपर कैसा रहा होगा, ठीक है। आसान ही पेपर रहा होगा ये, जैसे राजीव गांधी जी, आ, अमेरिका में हुआ अटैक, ये सब सवाल पूछे जा रहे हैं। लाइट ईयर किससे रिलेटेड है? Easy question, again easy question, again easy question. बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। सीपीओ में ना क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, उस हिसाब से मैं पेपर उठाया है कि सीपीओ का पैटर्न फॉलो हो सकता है SSC CGL में आराम से। डिस्टेंस का है, लाइट ईयर डिस्टेंस है, डिस्टेंस की यूनिट है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। आपको लाइट ईयर के साथ साथ पारसेक पे मिल सकता है, ठीक है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट पे मिल सकता है, ठीक है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट पे मिल सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, पेनिसिलिन किस किस लिए यूज किया जाता है? आंसर क्या इस क्वेश्चन का, वाई पेनिसिलिन यूज? पता है पेनिसिलिन किस, पेनिसिलिन किसने बनाया था? एक बड़े फेमस साइंटिस्ट रहे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे, उनके द्वारा बनाया गया था। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक के रूप में यूज किया गया था या कुछ और, है ना, किसने बनाया था बताइए, पेनिसिलिन किसके द्वारा बनाया गया था? आंसर क्या इस क्वेश्चन का, penicillin was an breakthrough, बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू था जो एंटीबायोटिक था, ठीक है, और इसको बनाने वाले व्यक्ति फ्लेमिंग। स्मॉल पॉक्स का बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू जो है पेनिसिलिन को माना जाता है, ठीक है, स्मॉल पॉक्स का बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू जो है इसे माना जाता है एंटीबायोटिक जो कि यूज किया गया था। क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन है, पता है हंड्रेड ईयर वॉर कौन से दो देशों के बीच में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या?
जो जो मैं कराता हूं ना, ठीक है, है ना, तो जो जो मैं कराता हूं ना वो आपका कहीं ना कहीं पेपर में मिलता है। अब आप पेपर को एक हिसाब से प्रैक्टिस करके जाओगे ना तो ज्यादा बेटर रहेगा। मिलता सब है, प्रैक्टिस करनी जरूरी है, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जैसे ये कह रहा है कि भैया हंड्रेड ईयर जो वॉर है, ठीक है, वो कौन से दो देशों के बीच में हुई, तो भैया हुई है किसके बीच में, फ्रांस और इंग्लैंड, सौ सालों की वॉर। कितनी बार History में इस क्वेश्चन को डिस्कस किया है मैंने, बहुत बार डिस्कस किया है, पेपर में आया आपके सामने देख लो। पता है ये थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, ये ऐसा क्वेश्चन है कि किसी ने पेपर में अगर डाला तो भाई जो समझदार होगा वो छोड़ के आया होगा। वैसे तो हम इसको डिस्कस कर रहे हैं कि भाई पेपर में आए चीज हम डिस्कस कर लेते हैं। अभी कह रहा है हमुराबी जो है ये ऐसे राजा थे जिसने दुनिया की सबसे पहली आर्मी बनाई, दुनिया की सबसे पहली आर्मी बनाई, ठीक है, हमुराबी नाम के राजा ने। अब कह रहा है कौन से वर्ष में बनाई, भाई किसी को क्या पता, किसी को किसी किताब में नहीं लिखा हुआ मिलेगा आपको, किसी इतिहास में लिखा हुआ मिलेगा, ऐसे ये डायरेक्ट क्वेश्चन है कोई से, है ना। थोड़ा सा ज्ञान होना चाहिए इन सब चीज़ों का, या फिर इतनी समझ होनी चाहिए कि ऐसे क्वेश्चन स्किप करने हैं। दो हज़ार बीसी में हमुराबी नाम के किंग ने दुनिया की सबसे पहली आर्मी बनाई, ठीक है। बेटा सेशन को लाइक कर रहे हैं सारे के सारे, है ना, तो ये इंपॉर्टेंट है। आप जो बच्चा सीपीओ लेवल का जीएस कर गया या उसका प्रैक्टिस भी कर गया, वो किसी भी एग्जाम का जीएस कर गया। मैं आपको सीधी बात बताऊंगा, ठीक है, आप देख लें कभी भी सीपीओ में मेन पोर्शन है जीएस। जो अभी हुए हैं पेपर मैंने वो भी उठा लिए, वो भी उनके मैंने क्वेश्चन बनवाए हैं डायरेक्टली, थोड़े बहुत क्वेश्चन जो मेरे को बच्चों से पता चले तो वो मैं करूंगा। अभी आज मॉक टेस्ट में मैं डालने वाला हूँ, ठीक है। फॉर गैल, उससे पता चलता है कि पेपर का पैटर्न क्या है, इस समय क्या चल रहा है पेपर में। आयरन गैल्वेनाइज करने के लिए इसमें से क्या यूज करते हैं, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। आयरन को गैल्वेनाइज करने के लिए इसमें से क्या यूज करते हैं, ठीक है, आंसर क्या है, आसान है ये तो सभी को पता है, जिंक से गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस होती है, जिंक को यूज करके गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस होती है। आसान क्वेश्चन, साइंस का आसान क्वेश्चन। रेयर अर्थ फैक्ट्री कहाँ पे, हर बार इस टाइप का क्वेश्चन आता है, ये समझ लो। जो रेलवे से संबंधित फैक्ट्रीज है ना, चाहे वो व्हील बनाने की हो, कोच बनाने की हो, इवन वंदे भारत के इंजन बनाने की हो, ठीक है, कुछ भी बनाने की हो, वो पढ़ के जाना, क्योंकि हर पेपर में एक क्वेश्चन रहता है। जैसे रेयर अर्थ फैक्ट्री पूछ लिया कहाँ पे, तो भैया ये फैक्ट्री कहाँ पे है, ठीक है, अलुवा केरला में है। कहाँ पे, अलुवा केरला में है, ठीक है। मैं कल से सात बजे फाइनल जो है ना, आज बाईस तारीख है ना, कल तेईस है, कल से मैं फाइनल पंच वीडियो लेके आऊंगा हर एक सब्जेक्ट की, जरूरी होगी। फाइनल पंच वीडियो रहेगी जो ओनली द कोर क्वेश्चन के साथ होगी, सिर्फ और सिर्फ कोर क्वेश्चन के साथ। हम स्टार्ट किससे करेंगे, सबसे फेवरेट सब्जेक्ट Polity के साथ, फिर Polity के बाद अपना Geography, फिर History, फिर इकोनॉमिक्स। फाइनल पंच में मैं History भी लेके आऊंगा, यहाँ पे साइंस भी लेके आऊंगा, चार से पांच क्लासेस रखेंगे फाइनल, वो सब्जेक्ट वाइज होगी, टॉपिक वाइज नहीं होगी, ठीक है। और साथ के साथ पांच मॉक टेस्ट, ध्यान रखना, आज से ही मॉक टेस्ट स्टार्ट कर देने से। <coughs> इंडिया का फर्स्ट एटॉमिक रिएक्टर कौन सा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन, जल्दी से बताइए, ठीक है। चलिए बताइए, इंडिया का फर्स्ट जो है, कल से नहीं परसों से आएगा, आज 22 है ना, 23, 24, 25, 26, 27, 3 दिन, ठीक है, परसों से आएगा। आज कल भी हम ये सीरीज कंटिन्यू करेंगे, पेपर एक बार और देखेंगे। बताइए फर्स्ट एटॉमिक रिएक्टर, इसका नाम है, ध्यान रखना, अप्सरा। बहुत इजी क्वेश्चन है, किसी को पता नहीं है तो वो इतनी अच्छी तैयारी करानी है जीएस की, जिसको नहीं पता, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, आज जो है अपना ये, ये याद रखना अप्सरा, इस क्वेश्चन का answer. National institute of oceanography कहाँ पे बताइए? कल भी डिस्कस कर रहा था मैं, कल मैंने किसी क्लास में national institute of oceanography discuss किया था। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन, कौन सा क्लास था वैसे याद नहीं आ रहा, मेरे माइंड में नहीं आ रहा, किया था मैंने। हाँ पाना जी, मैंने इसको, इसके साथ मैंने ये भी कहा था कि मुझे बताओ नेवल म्यूजियम कहाँ पे है, नेवल म्यूजियम, नेवी का म्यूजियम जो है वो कहाँ पे है, ये भी मैंने पूछा उसी क्लास में, और इसका आंसर भी क्या था, गोवा पानाजी में, ठीक है, है ना, गोवा पानाजी में। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, जो कितना बेसिक क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है कि क्रिकेट की दो जो पिच होती है वो कितने यार्ड की होती है। एक बच्चा सवाल पेपर में आया हुआ, आते हैं सवाल क्योंकि पेपर है भाई, ठीक है। कुछ बच्चे वैसे ये भी छोड़ के आ जाते हैं, ऐसे क्वेश्चन भी गलत करके आ जाते हैं। आंसर इस क्वेश्चन का 22 यार्ड है, ठीक है। कभी कभी तो ये भी पूछ लेते हैं, जो विकेट होती है ना, ये जो विकेट्स हैं, ये जो विकेट्स हैं, इनके बीच में कितना इंच का गैप होता है, ठीक है। ऐसे भी एक पेपर में पूछा था, मेरा माइंड से स्किप हो रहा है, मैं आपसे इस क्वेश्चन को भी पूछूंगा ऐसे एक बार क्वेश्चन बना के, जरूरी है वो भी, है ना। चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइए। मुरादाबाद यूपी किसके लिए फेमस है बताइए, है ना। आंसर क्या इस क्वेश्चन? सर 26 को छुट्टी रखिएगा। हाँ मानते हैं डियर आपका 26 को जन्मदिन है तो छुट्टी मैं 29 को नहीं रखने वाला। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का? आंसर इस क्वेश्चन का ब्रासवेयर, ब्रासवेयर इस क्वेश्चन का आंसर यूपी जो है पीतल के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, पीतल के लिए बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। जैसे न्यूज़ प्रिंट फैक्ट्री कहाँ पे है बताओ, न्यूज़ प्रिंट फैक्ट्री कहाँ पे है, इंपॉर्टेंट है क्या, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। न्यूज़ प्रिंट फैक्ट्री कहाँ पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, न्यूज़ प्रिंट फैक्ट्री कहाँ पे, नेपा नगर। कल हमने डिस्कस किया था, ऐसे क्वेश्चन आपको मिलते हैं, ठीक है। ये पीतल के बर्तन यहाँ पे उत्तर प्रदेश में बहुत सारे ऐसे राज्य हैं, कुछ ना कुछ मशहूर है वहाँ का सवाल आता है। स्पोर्ट्स गुड्स कहाँ के, मेरठ के मशहूर हैं, ठीक है, ऐसे सवाल आपको मिलेंगे, ठीक है, इस तरीके के सवाल। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए गैब्रियल डैनियल फ़ारेनहाइट से संबंधित कौन सी स्टेटमेंट सही है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। पार्टिसिपेट करो भैया, अभी लगातार मॉक टेस्ट देना है बढ़िया से, ठीक है, हर बच्चे को। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन, बिल्कुल अर्जुन दिख रहा है मुझे आपका भी कमेंट। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर देखो फ़ारेनहाइट के ऊपर सवाल कह रहा है, जर्मन फिजिक्स ठीक है, developed mercury thermometer, mercury thermometer, device therma devised temperature scale, ठीक है जी, सारे ही सही हैं, ए टू जेड सभी के सभी। वैसे साइंस का क्वेश्चन जब ऐसा हो उसमें सारे ही स्टेटमेंट सही होते हैं, 99% आपको ऐसे ही मिलेगा। क्वेश्चन मुश्किल था वैसे। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? हाँ जी, फ्लोरेंस चैडविक जो लोकेशन है, ये, ये जो प्लेस है ये किस स्पोर्ट से एसोसिएटेड है? पेपर में हाई लेवल क्वेश्चन कुछ ऐसा होगा, और मैं कोई अंदाजे वाला क्वेश्चन नहीं पूछ रहा कि कोई अंदाजा है होगा, ये है और मे भी ऐसा ही क्वेश्चन दोबारा होगा, ठीक है। तो इस समय आप अभी मॉक टेस्ट में पूरा अंदाजा ले सकते हो कि कैसा क्वेश्चन होगा। इस समय जो मैं मॉक टेस्ट अब लेके आऊंगा 3 दिन लगातार, वो mock test too sure question है जो आपको मिल सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा 8 बजे होगा, 8 पीएम पे। मेरे टेलीग्राम पे लिंक आ जाएगा अमन सर wifistudy. आंसर क्या इस क्वेश्चन का स्किंग, ठीक है। पहाड़ी इलाके होते हैं ना, वहीं पे होता है ये सब चीजें। नील आर्मस्ट्रॉन्ग एडविन एल्ड्रिन जो है ये फर्स्ट पर्सन थे टू do what, बताइए। Very easy question, Neil Armstrong के बारे में तो आप सब जानते हैं, ठीक है। चांद पे कदम रखे थे क्या? अब जैसे ये क्वेश्चन है, आसान तो है, बहुत आसान है, सबको पता होना चाहिए कि भैया नील आर्मस्ट्रॉन्ग और एडविन एल्ड्रिन कौन थे। ध्यान रखना, चांद पे कदम रखे थे, ये व्यक्ति का नाम है। हमें नील आर्मस्ट्रॉन्ग का पता है, चांद पे कदम रखे थे, सबको पता है, लेकिन आपसे कभी एडविन एल्ड्रिन के नाम से पूछ ले दिक्कत हो जाए, है ना। तो भैया ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, याद रखना ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, कमेंट करिएगा। जैसे सेम वही सवाल कि भाई राकेश शर्मा इंडिया से गए, इंडियन एयरफोर्स के थे, स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा जो कि स्पेस में गए थे, ठीक है, first Indian to go into the space as a cosmonaut. और दुनिया में कौन से नंबर पे, फर्स्ट इंडियन बट दुनिया में कौन से नंबर पे, बताइए दुनिया में कौन से ऐसे थे कॉस्मोट के नंबर पे अगर देखा जाए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है 139 कॉस्मोट, ठीक है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है इस तरीके से। चलिए एक और क्वेश्चन है, national institute of occupation health कहाँ पे? आप नेशनल ऑर्गेनाइजेशन के एजम्पशन, मैं कह रहा हूं कि इस टाइप के क्वेश्चन ज्यादा मिल सकते हैं, ठीक है। नेशनल एजम्पशन, नेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन है ना, इनके क्वेश्चन ज्यादा आ सकते हैं। आंसर क्या है इस क्वेश्चन बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जो जो कंटिन्यू कर सकता है जरूर करो कंटिन्यू, 27-28 तारीख तक पढ़ लो भैया, एक दिन का गैप दे देंगे पेपर से पहले। वैसे भी क्या एक दिन में थोड़ी हो जाएंगे पेपर, मैं तो लगातार क्लासेस लूंगा क्योंकि शिफ्ट वाइज चलेगा, है ना। तो सबकी शिफ्ट लंबी पड़ जाएगी, है ना। आंसर क्या इस क्वेश्चन का आंसर है अहमदाबाद। अहमदाबाद जिसका और दूर है और बढ़िया, अच्छी बात है, है ना। आंसर क्या national institute of occupational health जो है ये कहाँ पे? अहमदाबाद। जिसका बाकी एग्जाम है वो भी करते रहना, जीडी है एनओ। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बहुत इजी क्वेश्चन। यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। कोई सोच रहा होगा सर इस समय History Polity का क्वेश्चन क्यों नहीं आ रहा ज्यादा, इस क्लास में क्वेश्चन क्यों नहीं आ रहा? बहुत बहुत जेन्युइन सी बात है भाई, जब पेपर में जितने जितना क्वेश्चन आया ना उतना ही दिखा रहा हूं। History का कम आया है, जितना आया आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, जो जो आ रहा है, ठीक है। ये इन्होंने स्टैटिक ज्यादा पूछ लिया हालांकि, है ना। अभी मे बी इसमें History Polity के क्वेश्चन चार पांच आ जाए तो वो पेपर के हिसाब से होगा, है ना। अभी आप मॉक टेस्ट भी दोगे ना तब भी आप ये चीज सोच के चलना कि आप पेपर दे रहे हो किस हिसाब का है वो आपके सामने है। न्यूयॉर्क यूएसए इस क्वेश्चन का आंसर स्टैटिक पूछ रहा है। अब बताओ ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मिल्खा सिंह ने ओलंपिक जब 1960 में पार्ट लिया तो वो किस रैंक पे आए थे, बहुत इंपॉर्टेंट। मिल्खा सिंह पे मूवी बनी, मिल्खा सिंह पे मूवी बनी, उस समय के हिसाब से ये सवाल पूछा गया। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। मिल्खा सिंह उस खेल में कुछ ज्यादा अच्छा प्रदर्शन कर ना पाए थे, ठीक है। मिल्खा सिंह उस खेल में ज्यादा प्रदर्शन नहीं कर पाए थे, ठीक है। 400 मीटर की रेस थी और 400 मीटर की रेस में भी वो चौथे नंबर पे थे, ठीक है, चौथे नंबर पे थे, ठीक है। आपने मूवी में भी देखा होगा, मिल्खा सिंह की एक मूवी है उसमें भी दिखाया हो, ठीक है। फोर्थ इन 400 मीटर फाइनल। चलिए, study of life in outer space is known as what, बताइए। Study of life in outer space is known as what, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। ठीक है, आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइए। जैसे आउटर स्पेस की स्टडी एक्सोबायोलॉजी कह सकते हैं। एक्सो मतलब एक्सोस्फीयर, बाहर के मतलब आउटर स्पेस तो एक्सोस्फीयर है ना, तो एक्सोस्फीयर के हिसाब से एक्सोबायोलॉजी होना चाहिए। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, राइट ब्रदर्स जो हैं इन्होंने क्या इन्वेंट किया था? बहुत इजी क्वेश्चन पूछ लिया, इन्वेंशन का इतना आसान नहीं आता है, लेकिन पूछा है तो भाई आपको बढ़िया है, प्रैक्टिस है, होने चाहिए प्रैक्टिस। क्वेश्चन आसान पूछा। चलो ये क्या कह रहा है कि भाई राइट ब्रदर एरोप्लेन खोजे थे, मतलब इन्वेंशन की थी इन्होंने। आ, समझने वाला क्वेश्चन है, जो समझ गया वो सही करेगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। लिक्विड का फ्री सरफेस ना एक शीट की तरह रिएक्ट जो है प्रिटेंड करता है, ठीक है, और सबसे स्मॉलेस्ट एरिया अटेन करने की कोशिश करता है। और जब स्मॉलेस्ट एरिया अटेन क्वेश्चन कर रहा है तो वो किस वजह से होगा, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। थोड़ा सा डिफिकल्ट है, समझने वाला क्वेश्चन है ना। स्मॉलेस्ट पॉसिबल एरिया, ये फंडा स्मॉलेस्ट पॉसिबल एरिया का सरफेस टेंशन से संबंधित होता है वैसे तो, सरफेस टेंशन से। एंड जैसे लिक्विड जो होता है स्पेरिकल हो जाता है, लिक्विड ड्रॉप स्पेरिकल हो जाती है।
अब ये कहीं पे सरफेस टेंशन नहीं लिखा हुआ, लेकिन जब व्यक्ति एक, जैसे हम किसी चीज को चिपकाते हैं ना, किसी चीज को चिपकाते हैं, कोहेशन करते हैं, तो वो भी स्मॉलेस्ट एरिया ही अटेन करता है, वो भी स्मॉलेस्ट एरिया ही अटेन करता है। तो कोहेशन, फोर्स ऑफ कोहेशन की वजह से ऐसा होता है, और यही सरफेस टेंशन का कारण भी है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, केमाल अतातुर्क जो है ये कौन? मुश्किल नहीं है क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ। पेपर में कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया जिसकी नॉलेज आपको नहीं है, आप ऐसे क्वेश्चन को सोल्व कैसे करोगे? कॉमन सेंस से। वो कॉमन सेंस आपको अभी इस क्वेश्चन में लगानी है। अभी वैसे मैं मॉक टेस्ट में और अच्छी प्रैक्टिस करवाऊंगा इसकी। बताइए आंसर क्या है? सर ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है क्या? बेटा ये 2017 का क्वेश्चन है, 2017 के क्वेश्चन है सारे, एक ही पेपर के, एक ही पेपर के, ठीक है। और इस लेवल को एक बार ही देख के जाओ, जो मैंने पेपर रखा है मॉक टेस्ट पे वो मैंने 2019 का रखा है और लेटेस्ट रखा है कि थोड़ा और अंदाजा अच्छा होगा, ठीक है, 2019 का। ऐसे मैं 3-4 दिन बढ़िया बढ़िया पेपर करा दूंगा। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? फाउंडर ऑफ मॉडर्न टर्की, ठीक है, तुर्क, ये लिखा हुआ तुर्क, मैं तो इस हिसाब से ये लगाता आंसर, ठीक है, अगर मैं कॉमन सेंस थोड़ी सी अगर पेपर के हिसाब से लगानी होती। इंडिया का पहला टेक्निकलर फिल्म जो है 1950 के दशक में लॉन्च किया गया, प्रोड्यूस किया गया, और फिल्म का नाम क्या था जल्दी से बताइए, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है, कमेंट करिए, बताइए, अच्छा क्वेश्चन है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन। 1950 के, पचास के दशक में। अब जैसे ये क्वेश्चन है कि भैया 1950 के दशक में कौन सा आया, तो झांसी की रानी था, लेकिन सोहराब मोदी के द्वारा, सारे दो ऑप्शन दे रहे हैं झांसी की रानी के। चलिए एक क्वेश्चन, फिलोलॉजी जो है भाषा शास्त्र, हिंदी में इतना आसान कर दिया, हिंदी बोल के इतना आसान कर दिया कि भाई कोई भी बच्चा लगाएगा आंसर, है ना, कोई भी बच्चा आंसर लगाएगा। फिलोलॉजी अगर आपसे वैसे हिंदी और इंग्लिश एक साथ तो देंगे नहीं शायद, फिलोलॉजी पूछेंगे, साइंस ऑफ लैंग्वेज ऑप्शन में लिखा हुआ है, ठीक है, तो आंसर क्या इस क्वेश्चन है साइंस ऑफ लैंग्वेज है, वैसे याद रखना, ज्ञान होना चाहिए, ऐसे पेपर में क्वेश्चन बहुत मिलते हैं, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, 2012 का ओलंपिक, 2017 के एग्जाम में 2012 के ओलंपिक पूछा तो आप कॉमन सेंस लगा सकते हो कि पिछले ही 4 सालों से पहले का पूछा होगा, ठीक है, ऑलमोस्ट 2012 का ओलंपिक लंदन में हुआ था, बड़ा फेमस हुआ था, ठीक है, बताइए। अब आपसे अगर पूछेगा तो भैया हमसे तो पीछे वाला जो ओलंपिक गया उसी के सवाल पूछेगा। India is the largest deposit of which of the following in the world, दुनिया में भारत में क्या सबसे ज्यादा है, ठीक है, आंसर क्या है? Gold, copper, mica and all, answer क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, फुल पार्टिसिपेशन चाहिए मुझे। अच्छा एक बार कमेंट बॉक्स में बताओ कौन कौन 2019 का पेपर सोल्व करने अभी मॉक टेस्ट में आने वाला है आठ बजे आज, फ्री होगा एट पी एम, यस लिख दो। टारगेट भी मैंने बता रखा है कि मॉक टेस्ट पचास का है, मैं चालीस चाहता हूं। मैंने पेपर देखा है, आसान है पेपर। 2019 मॉक टेस्ट पचास चालीस आठ बजे कौन कौन जो आने वाला वो यस लिख दो। मैं आपको बता रहा हूँ शॉर्ट शॉर्ट अंदाजा हो जाएगा पेपर कैसा आना है, क्योंकि 2019 का पेपर कुछ ऐसा ही है जैसा अपना SSC CGL बन सकता, ठीक है। सारे के सारे मेरे टेलीग्राम पे जुड़ जाना, अभी मैं आपको लिंक शेयर करूंगा, इस क्लास के जस्ट बाद होगा, इस क्लास के जस्ट बाद होगा, गैप नहीं होगा ज्यादा। मैं क्या है, इसका प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है। फर्स्ट विंटर ओलंपिक गेम्स कहाँ पे हुए थे? पेपर है भाई, ये अच्छा क्वेश्चन है, आंसर क्या इस क्वेश्चन? मेरा टेलीग्राम चैनल हर कोई ज्वाइन करना, Aman sir wifistudy search करके, जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्ट हो, आपको आराम से क्लासेस मिलेंगी सारी। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पहला विंटर ओलंपिक कैमोनिक्स फ्रांस में हुआ। फंसने वाला क्वेश्चन, मुश्किल क्वेश्चन, ठीक है। कैमोनिक्स फ्रांस में दुनिया का सबसे पहला विंटर ओलंपिक हुआ था, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन। लुधियाना कौन सी नदी के किनारे? Easy question, very very easy question है ना, बिल्कुल है। FCI and all latest paper का अंदाजा चाहिए ना हमें, तो पेपर से बेटा, पेपर का अंदाजा सिर्फ पेपर से होता है। न्यू एमसीक्यू वाला रिजवान इनफ है, लेकिन यार ये थोड़े बहुत जो प्रीवियस ईयर है ना, इनको देख के जाना है यार, चार पांच और एक करंट अफेयर की क्लास है वो मैं आपको बता दूंगा, आपको मैंने बताई भी होगी, वो देख लेना, ठीक है। सतलुज इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं करना भाई, देखो दो पेपर में ये जो क्वेश्चन है 2006 का क्वेश्चन आ रहा है, कॉमन सेंस की बात है, उस समय के करंट अफेयर के नियर बाय का क्वेश्चन है कोई, ठीक है। इसको हम छोड़ेंगे क्योंकि अभी तो नहीं आएगा ये, ठीक है, इसको भी छोड़ना पड़ेगा। बताइए इंडिया का फर्स्ट सैटेलाइट जो है वो कौन सा है? इजी क्वेश्चन है लेकिन पेपर का है, ठीक है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? क्लास की टाइमिंग wifistudy पे डेली सात बजे है, सात बजे के बाद से बैक टू बैक क्लास लगा देता हूं, कुछ इंपॉर्टेंट वन, ठीक है, एक ही टाइम पढ़ाता हूं और ज्यादा पढ़ा दूंगा, ठीक है। आर्यभट्ट इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, रंगस्वे कप जो है, रंगस्वामी सॉरी रंगस्वामी कप जो है कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है? कमेंट करिए, रंगस्वामी कप जो है कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है? आंसर क्या है?
ठीक है, आंसर क्या इस क्वेश्चन का? हॉकी। ठीक है, रंग स्वामी कप किसके साथ? फुटबॉल नहीं है भाई, ऐसा आसान क्वेश्चन भी गलत करो मुश्किल क्वेश्चन तो दिक्कत कर जाएगा। फ्रेडरिक सेंगर को दो बार नोबेल पुरस्कार मिला है, पूछा जा रहा है किस वजह से, किस किस सब्जेक्ट में फ्रेडरिक रेंगर सेंगर अभी भी नोबेल पुरस्कार मिले हैं ना, तो शायद अभी का करंट अफेयर नोबेल पुरस्कार पूछे, अभी का नहीं पूछता तो भैया ये पूछ लेगा, ठीक है, ये पूछ सकता है वैसे, ठीक है, जिसको दो बार नोबेल पुरस्कार मिला था ना वो इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि भैया इनको केमिस्ट्री में ही दो बार मिला है, ठीक है, पहला 1958, दूसरा 1980। केमिस्ट्री में फ्रेडरिक सेंगर को दो बार अवार्ड मिला है नोबेल पुरस्कार, ठीक है, और लेटेस्ट नोबेल पुरस्कार देख के जाना, ठीक है। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। Name the instrument used to measure the relative humidity. Easy science का एक बेसिक क्वेश्चन, साइंस का एक बहुत ज्यादा बेसिक क्वेश्चन, आंसर क्या है कमेंट करिए, बताइए। साइंस का एक बहुत ज्यादा बेसिक क्वेश्चन। बेटा मेरे को अभी ना आपकी फुल पार्टिसिपेशन चाहिए, फुल एनर्जी चाहिए, ऐसा नहीं कि बस पाँच छः मिनट की क्लास होगी, ठीक है, आधे घंटे का टेस्ट होगा, अभी ये क्लास तो एक घंटे की होती है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो तो जी इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? हाइग्रोमीटर। इजी क्वेश्चन, एक ग्राम वेट में कितने डाइन्स होते हैं? साइंस के क्वेश्चन थोड़े आसान हैं इस पेपर में, मैं ये नहीं समझता इतने आसान क्वेश्चन आएंगे, इतने आसान क्वेश्चन साइंस के नहीं पूछेगा। थोड़ा मुझे आसान लग रहा है कि भाई 2017 में इतना साइंस की वैल्यू नहीं रही होगी, आज के समय में साइंस की वैल्यू थोड़ी ज़्यादा है भाई, तो साइंस के क्वेश्चन हमने थोड़े डिफिकल्ट डाले, है ना। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? 1981, 1981। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा। वैल्यू है सीधा, और डाइन की वैल्यू ऐसे ही बताऊंगा, है ना। 2014 का नहीं करना, 2017 में 2014 का ओलंपिक गेम का पूछा गया। मॉडर्न फुटबॉल जो है ये कहाँ पे इवोल्व हुआ, बताइए मॉडर्न फुटबॉल कहाँ पे इवोल्व हुआ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Where did modern football evolve? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जैसे ये कह रहा है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है इंग्लैंड। इंग्लैंड में मॉडर्न फुटबॉल को स्टार्ट किया गया, क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है, आंसर इस क्वेश्चन का ये है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए answer. Ozone layer restrict which of the following? बताइए ओजोन लेयर जो है किस रे को अर्थ पे आने से रोकता? बहुत कॉमन क्वेश्चन है, पेपर में कॉमन क्वेश्चन बहुत मिलते हैं। आप अभी आप खुद देखना ना, जब आप 50 क्वेश्चन एग्जैक्टली पेपर के हिसाब से अटेम्प्ट करोगे 8 बजे, आपको ये चीज समझ आएगी कि यार हाँ पेपर में 50 में से 30 क्वेश्चन तो इतने आसान होते हैं। एग्जैक्ट पेपर भी अगर आप देखो कभी, बीस क्वेश्चन की गेम है, बीस में से पांच छोड़ने चाहिए। पंद्रह क्वेश्चन की गेम है, पंद्रह क्वेश्चन में से दस एवरेज होते हैं, पांच डिफिकल्ट होते हैं, ऐसे देखना है, उस हिसाब से पेपर करना है। आंसर इस क्वेश्चन का अल्ट्रावायलेट, बताइए इंडिया का जो पहला न्यूक्लियर ब्लास्ट टेस्ट हुआ था पोखरान में हुआ था, कौन से वर्ष में था? इस पे तो मूवी बनी हुई है, ठीक है, इसमें इसमें भी एक मूवी बनी है, पोखरान ही है मूवी का नाम, है ना। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है कि भैया ये न्यूक्लियर ब्लास्ट जो है पोखरान में, ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी फोर में हुआ। अब सब तैयार होना सारे के सारे, है ना, तैयार होना सारे के सारे जितने बच्चे देख रहे हैं। यहां पे इस क्वेश्चन को कंटिन्यू करेंगे अब, ठीक है, मॉक टेस्ट के पेपर से, और पूरा एक पेपर करेंगे। ये इससे आगे जो है ना पचास क्वेश्चन जो है वो पेपर के हैं दो हज़ार उन्नीस, जिसको करेंगे मॉक टेस्ट में सारे के सारे। अब मॉक टेस्ट टेस्ट की तरह होगा, मॉक टेस्ट टेस्ट की तरह होगा, हर एक टेस्ट आपको पैटर्न पता चल जाएगा। सर्च करो अमन सर वाई, ये क्लास सात बजे डेली होती है। सर्च करो अमन सर wifistudy, दस मिनट में स्टार्ट कराऊंगा। सर्च करते ही ना दोस्तों सारे के सारे जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्टेड हो उसमें जुड़ना, इसी में आपकी पीडीएफ आएगी, हर एक क्लास का लिंक आएगा। Subscription लेना चाहो तो भाई इस समय ले लो, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है लाइव अमन कोड पे, ठीक है। आइए बहुत बड़ा डिस्काउंट है भाई, पहले टेन परसेंट था, अभी लाइव अमन पे टेन ट्वेंटी मिल रहा है। सब्सक्राइब करो सारे के सारे बढ़िया से कोड यूज करके, और सारे के सारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाओ, ठीक है। मैं एक एनर्जी चाहता हूं और बच्चे के अंदर इस समय टेस्ट को लेके, टेस्ट में एनर्जी रहेगी ना, अपने आप आपका आउटपुट बढ़िया आएगा, ठीक है। तो मिलते हैं आप सभी से, सारे के सारे जुड़ जाओ, टेलीग्राम पे जुड़ जाओ सारे के सारे अमन सर wifistudy में, ठीक है। चलिए ओके बाय, अनअकैडमी क्लास भी होगी।